नमस्कार साथियों, Bandana Academy में एक बार आपका स्वागत है। मैं वंदना मुदगल। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ NCERT books solution, और ये आज से हम पेपर सेकंड की तैयारी करेंगे, ठीक है। तो पेपर सेकंड के लिए आज से एक चैप्टर हम डेली पढ़ेंगे। आज मैंने भूगोल की बुक ली है, यानी हम भूगोल के पाठों को पढ़ेंगे, ज्योग्राफी पढ़ेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला पाठ है हमारा सौरमंडल में पृथ्वी, यानी आज हम पृथ्वी को पढ़ेंगे, सौरमंडल में पृथ्वी। और इस चैप्टर में आपके सूर्य के बारे में, आपके चंद्रमा के बारे में, और आपके जो आठ ग्रह हैं, और इसके साथ ही साथ उल्कापिंड हैं, आपके क्षुद्र ग्रह हैं, इन सब पर चर्चा की गई है। तो यहाँ से आपके यानी इन सारी चीज़ों से आपके प्रश्न पूछे भी जाते हैं, तो इन सबको आज हम पढ़ेंगे। तो अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब अवश्य कर लें। डेली आपको एक वीडियो डेली मिलेगी, और साथ ही साथ मैं आपको प्रैक्टिस सेट लगवा ही रही हूँ। हिंदी के बहुत सारे प्रैक्टिस सेट मैंने लगवा रखे हैं, साथ ही साथ ईवीएस के भी आपको प्रैक्टिस सेट भी लगवाए हैं, और साथ ही साथ एनसीईआरटी सॉल्यूशन बुक्स भी मैंने आपको दी है। तो चलो शुरुआत करते हैं। सूर्यास्त के बाद आकाश को देखना कितना अच्छा लगता है। आसमान में पहले एक या दो चमकते बिंदु ही दिखते हैं, लेकिन बाद में इनकी संख्या बढ़ती जाती है। आप उनकी गणना नहीं कर सकते। संपूर्ण आकाश छोटी-छोटी चमकदार वस्तुओं से भर जाता है, जिनमें से कुछ चमकीले होते हैं एवं कुछ धुंधले। ऐसा प्रतीत होता है मानो आकाश में हीरे जड़े हों। इनमें से कुछ टिमटिमाते प्रतीत होते हैं, लेकिन अगर आप उनको ध्यान से देखेंगे तो पाएंगे कि इनमें से कुछ की टिमटिमाहट अन्य से अलग है। ये बिना किसी टिमटिमाहट के चंद्रमा के समान चमकते हैं। यानी हम ये बुक तो अवश्य हमें पढ़नी है एनसीईआरटी, क्योंकि एनसीईआरटी जब तक नहीं पढ़ेंगे तब तक ctet निकालना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। और आपके ctet में एक या दो नंबर बहुत ज़्यादा मायने रखते हैं। प्रत्येक एक एक नंबर बहुत ज़्यादा मायने रखता है। जो लोग एक नंबर से या दो नंबर से फेल हो जाते हैं, आप उनसे पूछिए कि एक नंबर क्या मायने रखता है। तो इसलिए आपको एनसीईआरटी अवश्य पढ़नी है, और साथ ही साथ प्रीवियस ईयर्स के प्रैक्टिस सेट आपको अवश्य लगाने हैं। तो इसलिए आप हमारे चैनल पर आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी, तो आप हमारे साथ भी जुड़ सकते हैं। अन्यथा आप कहीं दूसरी जगह से पढ़ना चाहें वहाँ से पढ़ सकते हैं, आप बुकों से पढ़ना चाहें, जहाँ से भी पढ़ना चाहें, जैसे भी पढ़ना चाहें, लेकिन आपको पढ़ना तो अवश्य है। समय भी अब आपके पास बहुत कम है। तो यानी सूर्यास्त जब हो जाता है तो अब आकाश में हमें आ, मतलब क्या है, एक छोटे-छोटे से बिंदु दिखाई देते हैं। क्या दिखाई देते हैं? छोटे-छोटे बिंदु दिखाई देते हैं। और ये पहले तो एक या दो ही होते हैं, लेकिन जैसे जैसे रात्रि होती जाती है तो इनकी संख्या क्या है, ये बढ़ती जाती है। और अगर आप उनकी गणना नहीं कर सकते, क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि ये बहुत अनगिनत होते हैं और संपूर्ण आकाश छोटी-छोटी चमकदार वस्तुओं से भर जाता है, और ये चमकीले होते हैं और कुछ धुंधले होते हैं।
और ऐसा प्रतीत होता है कि मानो आकाश में क्या है, हीरे जड़ गए हों और इनमें से कुछ टिमटिमाते नजर आते हैं। और आप ध्यान से देखोगे तो इनकी टिमटिमाहट अन्य से अलग है और ये बिना किसी टिमटिमाहट के चंद्रमा के समान चमकते हैं। यानी इनमें से कुछ हैं जो बिल्कुल भी नहीं टिमटिमाते हैं और चंद्रमा के समान चमकते हैं। इन चमकीली वस्तुओं के साथ आप लगभग प्रतिदिन चंद्रमा को भी देखते हैं। ये अलग-अलग समय पर अलग आकार तथा अलग स्थितियों में दिखाई पड़ता पड़ता है। अर्थात आप इन चमकीली वस्तुओं के साथ साथ किसको भी देखते हो डेली आकाश में, तो आप चंद्रमा को भी देखते हो। अगर आपने नहीं देखा है तो आज से देखना शुरू कर देना, ठीक है। तो ये क्या होता है कि ये प्रत्येक रोज, ठीक है, यानी हर रोज इसके आकार में भी परिवर्तन होता है और आकार के साथ साथ इसकी जो निकलने की जगह है उसमें भी परिवर्तन होता है। यानी आज आपको उत्तर दिशा में दिखाई देगा तो कल आपको थोड़ा इससे हटके, ठीक है, इस तरीके से थोड़ा थोड़ा हटके ये आपको दिखाई देता है और इसके आकार में भी परिवर्तन होता रहता है। ये पूर्ण चंद्रमा वाली रात या पूर्णिमा होती है। यानी आप पूर्ण चंद्रमा को लगभग महीने में एक बार ही देख सकते हो। आपका जो पूर्ण चंद्रमा है वो महीने में मात्र एक ही दिन दिखाई देता है। और ये रात्रि कौन सी होती है, या तो इसे आप पूर्ण चंद्रमा वाली रात कह सकते हो या फिर इसे पूर्णिमा भी कहते हैं। और पूर्णिमा के पंद्रह दिन बाद, ठीक है, पंद्रह दिन के बाद आप इसे नहीं देख सकते, अर्थात आप चंद्रमा को नहीं देख सकते। और ये नए चंद्रमा की रात्रि या अमावस्या होती है। अमावस्या वाले दिन चंद्रमा हमें दिखाई नहीं देता है बिल्कुल भी। और ऐसी रात में अगर आसमान साफ है तो आप आसमान का अवलोकन अच्छी तरह से करें। अर्थात अमावस्या वाली रात जब चंद्रमा आसमान में नहीं हो और आसमान भी साफ हो, यानी अर्थात आपके आसमान में बादल नहीं हो, तो आप इसका अच्छे से अवलोकन करें और फिर देखें कि आपको कितनी चमकीली चीज़ें दिखाई देती हैं, किस तरीके से दिखाई देती हैं। क्या आपको इस बात पर आश्चर्य नहीं होता कि हम दिन के समय चंद्रमा एवं इन सभी छोटी चमकीली वस्तुओं को क्यों नहीं देख पाते हैं? ऐसा इसलिए है क्योंकि सूर्य के अत्यधिक तेज प्रकाश के कारण रात के समय चमकने वाली वस्तुओं को हम दिन में नहीं देख सकते हैं। यानी कभी कभी आपको लगता होगा कि ये सारी चीज़ें जो हमें रात में दिखाई देती हैं वो हमें दिन में दिखाई क्यों नहीं देती। आप सब लोगों को तो ऐसा आश्चर्य अब नहीं होता होगा, लेकिन बच्चों को होता है और ये बच्चों के बेस से N C E R T books बनाई जाती हैं। <coughs> तो आप बच्चों से इस तरीके से प्रश्न भी पूछ सकते हो। तो ये हमें क्यों नहीं दिखाई देती, यहाँ से आपका प्रश्न बहुत ज़्यादा बनता है, ठीक है, क्योंकि सूर्य के अत्यधिक तेज प्रकाश के कारण रात के समय चमकने वाली वस्तुओं को हम दिन में नहीं देख पाते हैं। अब है सूर्य, चंद्रमा तथा वे सभी वस्तुएं जो रात के समय आसमान में चमकती हैं खगोलीय पिंड कहलाती हैं। तो यहाँ से आपका प्रश्न भी बनता है कि आ, मतलब जो खगोलीय पिंड किसे कहते हैं, ठीक है। तो कुछ खगोलीय पिंड बड़े आकार वाले तथा गर्म होते हैं। अब खगोलीय पिंडों के ये प्रकार बताया गया है, यानी खगोलीय पिंड कैसे होते हैं, कुछ बड़े आकार वाले और गर्म होते हैं, ये गैसों से बने होते हैं, इनके पास अपनी ऊष्मा और प्रकाश होता है, यानी इनके पास अपनी ऊष्मा भी होती है और प्रकाश भी होता है, जिसे वे बहुत बड़ी मात्रा में उत्सर्जित करते हैं। इन खगोलीय पिंडों को तारा कहते हैं। सूर्य भी एक तारा है, अर्थात सूर्य भी हमारा क्या है, ये खगोलीय पिंड है और ये एक तारा भी है। तो इसी तरह सूर्य की तरह बहुत सारे ब्रह्मांड में यानी आसमान में बहुत से तारे हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं। रात के समय चमकते हुए अनगिनत तारे सूर्य के समान ही हैं, यानी रात में जो ये अनगिनत तारे जो चमकते हैं ये क्या है, ये सूर्य के समान ही है, लेकिन हमसे बहुत अधिक दूर होने के कारण हम लोग उनकी ऊष्मा या प्रकाश को महसूस नहीं करते तथा वे अत्यंत छोटे दिखाई पड़ते हैं। अर्थात ये जो रात में हमें जितने तारे चमकते दिखाई देते हैं तो ये सूर्य के समान ही होते हैं और इनकी भी ऊष्मा होती है, प्रकाश होता है, लेकिन हमें महसूस इसलिए नहीं होता क्योंकि ये हमारी पृथ्वी से यानी हमसे बहुत ज़्यादा दूर होते हैं। ठीक है, तो इसलिए ये हमें दिखाई नहीं देते। आपने अवश्य ध्यान दिया होगा कि कुछ दूरी से देखने पर सभी वस्तुएं छोटी दिखाई पड़ती हैं। अत्यधिक ऊंचाई पर उड़ रहा हवाई जहाज कितना छोटा दिखाई देता है। यानी आप बच्चों से इस तरीके से आप उनको उदाहरण दे सकते हो ये कि मतलब जो हमारा हवाई जहाज़ होता है वो बहुत बड़ा होता है, लेकिन जब वो आसमान में बहुत ज़्यादा ऊंचाई पर जाकर उड़ता है तो वो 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 बहुत छोटा दिखाई देता है। इसी तरीके से ये हमारे जो तारे होते हैं ये सूर्य से भी बड़े होते हैं, हमारी पृथ्वी से कहीं लाख गुना बड़े होते हैं, लेकिन ये अत्यधिक दूरी के कारण हमें कैसे दिखाई देते हैं, छोटे दिखाई देते हैं। रात्रि में आसमान की ओर देखते समय आप तारों के विभिन्न समूहों द्वारा बनाई गई विविध आकृतियों को देख सकते हैं। ये नक्षत्र मंडल है, अर्सा मेजर या बिग बियर इसी प्रकार का नक्षत्र मंडल है। यानी ये नक्षत्र मंडल होते हैं, यानी आसमान में बहुत सी जो क्या है आकृतियाँ बन जाती हैं और इसी प्रकार का नक्षत्र मंडल बहुत से आसानी से पहचान में आने वाला नक्षत्र मंडल है। ठीक है, तो ये है सप्तर्षि, यानी बहुत ही आसानी से जो नक्षत्र मंडल हमारी पहचान में आ जाता है वो है सप्तर्षि। सप्तर्षि यानी सात ऋषि, और ये सात संत ऐसा हमारे हिंदुओं हिंदू धर्म में माना जाता है। ये सात तारों का समूह है जो कि नक्षत्र मंडल अर्सा मेजर का भाग है। प्राचीन समय में लोग रात्रि में दिशा का निर्धारण तारों की सहायता से करते थे। उत्तरी तारा दिशा को बताता है। ध्रुव तारा भी, इसे ध्रुव तारा भी कहा जाता है। ये आसमान में हमेशा एक ही स्थान पर रहता है। हम सप्तऋषि की सहायता से ध्रुव तारे की स्थिति को जान सकते हैं। आप चित्र में देखेंगे कि ये सप्तऋषि मंडल के संकेतक चारों तारों को आपस में मिलाते हुए काल्पनिक रेखा खींची जाए एवं उसे आगे की ओर बढ़ाया जाए तो ये ध्रुव तारे की ओर इंगित करेगी। ठीक है, तो चलो हम इसे चित्र में भी आपको दिखाते हैं। ये देखो, ये सप्तऋषि हैं आपके, एक, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, ठीक है। अगर आप इनसे इस तरीके से लाइन खींचोगे तो ये इस तारे की तरफ इंगित करेगी, ठीक है। तो ये हमारा ध्रुव तारा होता है और ये एक जगह ही स्थित रहता है हमेशा। वैसे ये तारे हैं तो इनकी स्थितियाँ बदलती रहती हैं, हमारे चंद्रमा की स्थितियाँ बदलती रहती है, हमारी पृथ्वी की स्थिति बदलती है, ठीक है। लेकिन ये ध्रुव तारा है, ये हमेशा आपको उत्तर दिशा में एक ही जगह पर चमकता हुआ दिखाई देता है। कहाँ तक पढ़ लिया था हमने? हाँ, तो अब शुरुआत करते हैं। कुछ खगोलीय पिंडों में अपना प्रकाश एवं ऊष्मा नहीं होती है। अभी हमने पढ़ा था पहले कि ये जो हमारे खगोलीय पिंड होते हैं तो इनमें कुछ में ऊष्मा और प्रकाश सूर्य की तरह ही होता है, लेकिन कुछ में ऊष्मा और प्रकाश नहीं होता है। वे तारों के प्रकाश से प्रकाशित होते हैं, ऐसे पिंड ग्रह कहलाते हैं। यानी जो ये खगोलीय पिंड होते हैं जिनमें अपनी ऊष्मा और अपना प्रकाश नहीं होता, उनको हम क्या कहते हैं? उनको हम ग्रह कहते हैं, ठीक है। और यहाँ से आपका प्रश्न बनता भी है कि ग्रह किसे कहते हैं। ग्रह जिसे अंग्रेजी में प्लेनेट कहते हैं, ग्रीक भाषा के प्लेनेटाई शब्द से बना है, जिसका अर्थ होता है परिभ्रमक अर्थात चारों ओर घूमने वाले। पृथ्वी जिस पर हम रहते हैं एक ग्रह है, यानी पृथ्वी भी क्या है? पृथ्वी भी एक ग्रह है। ये अपना संपूर्ण प्रकाश एवं ऊष्मा सूर्य से प्राप्त करती है। यानी पृथ्वी एक ग्रह है और इसका अपना कुछ भी आ, मतलब कोई भी ऊष्मा नहीं होती है, कोई भी प्रकाश नहीं होता है। यानी ये अपनी ऊष्मा और प्रकाश दोनों किससे ग्रहण करती है? सूर्य से ग्रहण करती है, जो पृथ्वी के सबसे नज़दीक का तारा है। यानी ये सूर्य है, ये पृथ्वी के सबसे नज़दीक का तारा है, तो ये इसी तारे से ऊष्मा और प्रकाश दोनों ग्रहण करती है। पृथ्वी को बहुत अधिक दूरी से जैसे चंद्रमा से देखने पर यह चंद्रमा की तरह चमकती हुई प्रतीत होगी। यानी ये चंद्रमा भी है तो चंद्रमा का भी अपनी कोई ऊष्मा नहीं होती है, अपना कोई प्रकाश नहीं होता है। ये भी सूर्य की ऊष्मा से मतलब सूर्य की ऊष्मा को ग्रहण करता है और सूर्य के प्रकाश से ही चमकता है। तो हमारी पृथ्वी से जैसे हमें चंद्रमा चमकता हुआ दिखाई देता है, ठीक वैसे ही जब हम चंद्रमा पर पहुंच जाएं या किसी अन्य ग्रह पर पहुंच जाएं तो वहां से हम पृथ्वी को देखेंगे तो पृथ्वी भी हमें चमकती हुई प्रतीत होगी। अब देखो बात करते हैं कुछ रोचक तथ्य। बृहस्पति, शनि तथा यूरेनस के चारों ओर छल्ले हैं। ये छल्ले विभिन्न पदार्थों के असंख्य छोटे छोटे पिंडों से बनी पट्टियां हैं। पृथ्वी से इन छल्लों को छल्लों को शक्तिशाली दूरबीन की सहायता से देखा जा सकता है। अब आगे हम पढ़ते हैं। ये देखो आपका कुछ समय दिया गया है, तो ये थोड़ा पेज आपका इस तरीके से है। बुध की ये सूर्य के चारों ओर एक परिक्रमण अट्ठासी दिन में करता है और शुक्र आपका दो सौ पचपन दिन इस तरीके से ये आपके इनके दिन दिए गए हैं।
यहाँ से आपके प्रश्न भी बनते हैं। आ, मैं आपको बता दूं कि बुध का जैसे एक परिक्रमण होता है, ठीक है, वो अट्ठासी दिन का होता है। पृथ्वी का तीन सौ पैंसठ दिन का होता है, बृहस्पति का ग्यारह वर्ष का होता है, अरुण का आपका चौरासी वर्ष का होता है, शुक्र का दो सौ पच्चीस दिन, मंगल का छः सौ सतासी दिन, शनि का उनतीस वर्ष और वरुण का एक सौ चौंसठ वर्ष। यानी इस इतने ये इनके परिक्रमण होता है, सूर्य का परिक्रमण ये इतने दिन में कर पाते हैं। तो आपको मेन मेन याद रखना है कि आ, सबसे कम किसका होता है, तो सबसे आ, कम होता है आपका बृहस्पति का नौ घंटे ग्यारह वर्ष नहीं सॉरी अट्ठासी दिन बुध का होता है और पृथ्वी का आपका है यानी तीन सौ पैंसठ दिन। अब चलो हम बात करते हैं आसमान में दिखने वाला चंद्रमा एक उपग्रह उपग्रह है। अब बात चंद्रमा की करते हैं तो चंद्रमा हमारा क्या है, एक उपग्रह है। ये हमारी पृथ्वी का सहचर है, इसके चारों ओर चक्कर लगाता है। हमारी पृथ्वी के समान सात अन्य ग्रह हैं जो पृथ्वी से प्रकाश, जो सूर्य से प्रकाश एवं ऊष्मा प्राप्त करते हैं। इनमें से कुछ के पास अपने चंद्रमा भी है। अर्थात हमारी ये जो पृथ्वी है तो पृथ्वी का उपग्रह क्या है, चंद्रमा है। तो पृथ्वी की तरह सात अन्य और ग्रह हैं और उनके भी चंद्रमा की तरह उपग्रह हैं। क्या आप जानते हैं पौराणिक रोमन कहानियों में सौर सूर्य देवता को कहा जाता है। सौर शब्द का अर्थ है सूर्य से संबंधित, इसलिए सूर्य के परिवार को सौरमंडल कहा जाता है। सौर शब्द का उपयोग करते हुए और अधिक शब्दों को लिखें, यानी आप बच्चों से ये एक्टिविटी करवा सकते हो। अब बात करते हैं हम सौरमंडल की। सूर्य यानी सौरमंडल में क्या क्या है? सूर्य, आठ ग्रह, उपग्रह तथा कुछ अन्य खगोलीय पिंड जैसे क्षुद्र ग्रह, उल्कापिंड मिलकर सौरमंडल का निर्माण करते हैं। उसे हम सौर परिवार का नाम देते हैं, जिसका मुखिया सूर्य है। यानी हमारे सौरमंडल में सूर्य है, आठ ग्रह हैं, उपग्रह हैं और कुछ अन्य खगोलीय पिंड हैं जैसे क्षुद्र ग्रह हैं, उल्का पिंड हैं और ये सब मिलकर के सौरमंडल का निर्माण करते हैं और इसका मुखिया क्या है, सूर्य है। अब सबसे पहले हम बात करते हैं सूर्य की। सूर्य क्या है? सूर्य सौरमंडल के केंद्र में स्थित है। ये बहुत बड़ा है एवं अत्यधिक गर्म गैसों से बना है। इसका खिंचाव बल इसे सौरमंडल को बांधे रखता है। सूर्य सौरमंडल के लिए प्रकाश एवं ऊष्मा का एकमात्र स्रोत है, लेकिन हम इसकी अत्यधिक तेज ऊष्मा को महसूस नहीं करते हैं क्योंकि सबसे नज़दीक का तारा होने के बावजूद ये हमसे बहुत दूर है। सूर्य पृथ्वी से लगभग पंद्रह करोड़ किलोमीटर दूर है। यानी सूर्य और पृथ्वी के बीच की दूरी कितनी है? पंद्रह करोड़ किलोमीटर दूर है। अब बात करते हैं ग्रहों की। ग्रह हमारे सौरमंडल में आठ ग्रह हैं। सूर्य से दूरी के अनुसार वे हैं बुध।
शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, यूरेनस तथा नेपच्यून। और ये आपके यानी सूर्य की दूरी के अनुसार है। और यहाँ से आपके प्रश्न बहुत पूछे भी जाते हैं कि सबसे सूर्य के सबसे पास का ग्रह कौन सा है, तो बुध है। और सबसे दूर का ग्रह कौन सा है, तो ये आपका नेपच्यून यानी वरुण है, ठीक है। और बुध के बाद है आपका शुक्र, और शुक्र को आपको चमकीला ग्रह भी कहते हैं। और ये देखो आपकी ट्रिक भी दी गई है कि आप इन्हें कैसे याद कर सकते हो, तो ये आप एक लाइन है, इसे आप याद कर सकते हो। एम से आपका मरकरी, वीनस, अर्थ, ठीक है। इस तरीके से आप इन्हें याद कर सकते हो। My very efficient mother just served us nuts. तो इस तरीके से आपको ये ट्रिक से याद भी हो जाएंगे और इस तरीके से आपको पता भी रहेगा कि कौन सा आ, मतलब सबसे सूर्य के पास है और कौन सा सूर्य से दूर है। अब बात करते हैं सौरमंडल के सभी आठ ग्रह एक निश्चित पथ पर सूर्य का चक्कर लगाते हैं। ये रास्ते दीर्घ वृत्ताकार में फैले हुए हैं, ये कक्षा कहलाते हैं। बुध सूर्य के सबसे नज़दीक ग्रह है। अपनी कक्षा में सूर्य के चारों ओर एक चक्कर लगाने में इसे केवल अट्ठासी दिन लगते हैं। शुक्र को पृथ्वी का जुड़वा ग्रह माना जाता है क्योंकि इसका आकार एवं आकृति पृथ्वी के ही समान है। और यहाँ से आपका प्रश्न भी बनता है कि सूर्य के सबसे नज़दीक ग्रह कौन सा है, बुध ग्रह है। और इसका जो यानी सूर्य का चक्कर लगाने में इसको कितने दिन लगते हैं, तो मात्र अट्ठासी दिन लगते हैं। पृथ्वी को कितने लगते हैं, तीन सौ पैंसठ दिन लगते हैं, ठीक है। और उस फिर आपके शुक्र को कितने लगते हैं, दो सौ पच्चीस दिन लगते हैं आपको शुक्र को सूर्य का चक्कर लगाने में। अभी तक प्लूटो भी एक ग्रह माना जाता था, परंतु अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संगठन ने अपनी बैठक अगस्त दो हज़ार छह में ये निर्णय लिया कि कुछ समय पहले खोजे गए अन्य खगोलीय पिंड और तथा प्लूटो बौने ग्रह कहे जाते हैं। जैसे ये आपका है यूबी है, सीरस है और तो और प्लूटो प्लेटो, ये आपके बौने ग्रह की श्रेणियों में चला गया है। अब इसको हम ग्रह नहीं मानते हैं। क्या आप जानते हैं रात में रात में आसमान को देखकर हम मनुष्य हमेशा से मोहित हुआ है। खगोलीय पिंडों एवं उनकी गति के संबंध में अध्ययन करने वालों को खगोल शास्त्री कहते हैं। आर्यभट्ट प्राचीन भारत के प्रसिद्ध खगोल शास्त्री थे। उन्होंने कहा था कि सभी ग्रह तथा चंद्रमा परावर्तित सूर्य प्रकाश के कारण चमकते हैं। आज विश्व के सभी भागों में खगोलविद ब्रह्मांड के रहस्य को खोजने में लगे हैं। अब बात करते हैं पृथ्वी की।
सूर्य से दूरी के हिसाब से पृथ्वी तीसरा ग्रह है, यानी सूर्य के बाद को सब कौन सा ग्रह आता है? सबसे पहले आपका बुध आता है, बुध के बाद आपका शुक्र आता है, शुक्र के बाद तीसरे स्थान पर आपकी पृथ्वी आती है। आकार में ये पांचवा सबसे बड़ा ग्रह है। ये ध्रुवों के पास थोड़ी चपटी है, यही कारण है कि इसके आकार को भूआभ कहा जाता है। भूआभ का अर्थ है पृथ्वी के समान आकार। जीवन के लिए अनुकूल परिस्थितियां केवल पृथ्वी पर ही पाई जाती हैं। पृथ्वी न तो अधिक गर्म है और न ही अधिक ठंडी। यहाँ पानी एवं वायु उपस्थित है जो हमारे जीवन के लिए आवश्यक है। वायु में जीवन के लिए आवश्यक गैसें जैसे ऑक्सीजन मौजूद है। इन्हीं कारणों से पृथ्वी सौरमंडल का सबसे अद्भुत ग्रह है। क्या आप जानते हैं प्रकाश की गति तीन लाख किलोमीटर प्रति घंटा सेकंड है, यानी एक सेकंड में ये तीन लाख किलोमीटर पहुंचती है। इस गति के बावजूद सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में लगभग आठ मिनट का समय लगता है। यहाँ से आपका प्रश्न बन भी जाता है कि सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक आने में कितना समय लगता है, तो आठ मिनट का समय लगता है। और प्रकाश की गति कितनी है, तो ये आपकी प्रकाश की गति है। अंतरिक्ष से देखने पर पृथ्वी नीले रंग की दिखाई पड़ती है क्योंकि इसकी दो तिहाई सतह पानी से ढकी हुई है और इसलिए इसे नीला ग्रह कहा जाता है। यानी अंतरिक्ष से पृथ्वी नीली दिखाई देती है और इसीलिए इसे नीला ग्रह भी कहा जाता है। रोचक तथ्य पढ़ेंगे हम। नील आर्मस्ट्रांग पहले व्यक्ति थे जिन्होंने 20 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को सबसे पहले चंद्रमा की सतह पर कदम रखा। मालूम करो कि क्या कोई भारतीय चंद्रमा पर गया है, और ये हैं आपके राकेश शर्मा। राकेश शर्मा ये आपके यानी चंद्रमा पर जाने वाले प्रथम भारतीय थे। अब बात करते हैं हम चंद्रमा की। हमारी पृथ्वी के पास केवल एक उप उपग्रह है, चंद्रमा, यानी पृथ्वी का एकमात्र ही उपग्रह है और उसका नाम है चंद्रमा। इसका व्यास पृथ्वी के व्यास का केवल एक चौथाई है। ये इतना बड़ा इसलिए प्रतीत होता है क्योंकि ये हमारे ग्रह से अन्य खगोलीय पिंडों की अपेक्षा नज़दीक है। अर्थात जो अन्य खगोलीय पिंड है वो पृथ्वी से क्या है, दूर है, लेकिन चंद्रमा पृथ्वी के पास है, तो इसलिए ये थोड़ा बड़ा दिखाई देता है। ये हमसे लगभग कितनी दूर है? तीन लाख चौरासी हजार चार सौ किलोमीटर दूर है। अब आप पृथ्वी से सूर्य एवं चंद्रमा की दूरियों दूरियों की तुलना करें, यानी हमारा पृथ्वी से सूर्य कितनी दूर है और हमारा चंद्रमा कितनी दूर है। अब बात करते हैं उपग्रह की। तो उपग्रह एक खगोलीय पिंड है, ठीक है, ग्रहों के चारों ओर उसी प्रकार चक्कर लगाता है जिस प्रकार सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। यानी ग्रह जैसे हमारी पृथ्वी है, ठीक है, और आपका बुध है, शुक्र है, यानी आपके जो ये ग्रह हैं ये सूर्य का चक्कर लगाते हैं। इसी तरीके से ये जो उपग्रह होते हैं ग्रहों के, ये अपने ग्रहों के चक्कर लगाते हैं, ठीक है। यानी ये चंद्रमा है तो ये चंद्रमा किसका चक्कर लगाता है? ये चंद्रमा हमारी पृथ्वी का चक्कर लगाता है। मानव निर्मित उपग्रह एक कृत्रिम पिंड है। अब मानव ने भी उपग्रह निर्माण किए हैं और ये कृत्रिम होते हैं। ये वैज्ञानिकों द्वारा बनाया गया है, जिसका उपयोग ब्रह्मांड के बारे में जानकारी प्राप्त करने एवं पृथ्वी पर संचार माध्यम के लिए किया जाता है। इसे रॉकेट के द्वारा अंतरिक्ष में भेजा जाता है। ये पृथ्वी की कक्षा में स्थापित कर दिया जाता है। अंतरिक्ष में उपस्थित कुछ भारतीय उपग्रहों के नाम है, जैसे INSAT, I R S, EDUSAT. EDUSAT का उपयोग ज़्यादातर शिक्षा में किया जाता है और यहाँ से आपका प्रश्न पूछा भी जाता है। ये देखो इस तरीके से ये यहाँ से ये चलना शुरू होते हैं, ठीक है, और इस तरीके से फिर ये जाके ये पृथ्वी की कक्षा में इनको स्थापित कर दिया जाता है। आगे हम पढ़ते हैं, चंद्रमा पृथ्वी का एक चक्कर लगभग सत्ताईस दिन में पूरा करता है, ठीक है। जैसे पृथ्वी है तो पृथ्वी सूर्य का चक्कर तीन सौ पैंसठ दिन में लगाती है, ठीक है। इसी तरीके से ये चंद्रमा है, चंद्रमा पृथ्वी का चक्कर कितने दिनों में लगाता है? सत्ताईस दिन में लगाता है। लगभग इतने ही समय में ये अपने अक्ष पर एक चक्कर भी पूरा कर लेता है। अर्थात चंद्रमा का मतलब परिभ्रमण और परिक्रमण एक साथ में सेम दिनों में होता है। इसके परिणाम स्वरूप पृथ्वी से हमें चंद्रमा का केवल एक ही भाग दिखाई देता है, इसीलिए हमें चंद्रमा का सिर्फ एक ही भाग दिखाई देता है। अब एक होता है आपका परिक्रमण और एक होता है आपका परिभ्रमण, ठीक है। तो इस चंद्रमा का परिक्रमण और परिभ्रमण दोनों ही सत्ताईस दिन के होते हैं, इसीलिए हमें चंद्रमा का हमेशा एक ही भाग दिखाई देता है, ठीक है। और ज़्यादातर ग्रह परिक्रमण और परिभ्रमण दोनों करते हैं। जैसे पृथ्वी है तो पृथ्वी अपना परिक्रमण तीन सौ पैंसठ दिन में करती है, यानी सूर्य का चक्कर लगाती है। परिक्रमण, परिक्रमण आप परिक्रमा से जोड़ सकते हो, तो परिक्रमा हम दूसरे की लगाते हैं, ठीक है। तो सूर्य का चक्कर लगाती है, यानी चक्कर लगाना होता है, परिक्रमा करना होता है, तो ये तीन सौ पैंसठ दिन। और पृथ्वी अपने अक्ष पर कितनी देर में, तो ये चौबीस घंटे में, यानी परिभ्रमण कितने देर में कर लेती है, तो अपने अक्ष पर एक चक्कर पूरा करने में पृथ्वी को चौबीस घंटे लगते हैं। तो इसी तरीके से आपको समझ में आ गया होगा। चंद्रमा की परिस्थितियां जीवन के अनुकूल नहीं है। इसकी सतह पर पर्वत, मैदान, गड्ढे हैं जो चंद्रमा की सतह पर छाया बनाते हैं। पूर्णिमा के दिन चंद्रमा पर इनकी छाया को देखा जा सकता है। अब बात करते हैं हम क्षुद्र ग्रहों की। तारों, ग्रहों एवं उपग्रहों के अतिरिक्त असंख्य छोटे पिंड भी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। इन पिंडों को क्षुद्र ग्रह कहते हैं, ठीक है। यानी इन पिंडों को हम क्या कहते हैं? क्षुद्र ग्रह कहते हैं। ये मंगल एवं बृहस्पति की कक्षाओं के बीच में पाए जाते हैं। वैज्ञानिकों के अनुसार क्षुद्र ग्रह ग्रह के ही भाग होते हैं जो कि बहुत वर्ष पहले विस्फोट के बाद ग्रहों से टूटकर अलग हो गए थे। यानी आपके ये जो क्षुद्र ग्रह हैं तो ये ग्रहों से टूटकर ही अलग हुए हैं।
अब बात करते हैं उल्कापिंडों की। सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले पत्थरों के छोटे छोटे टुकड़ों को उल्कापिंड कहते हैं। कभी कभी ये उल्कापिंड पृथ्वी के इतने नज़दीक आ जाते हैं कि इनकी प्रवृत्ति पृथ्वी पर गिरने की होती है। इस प्रक्रिया के दौरान वायु के साथ घर्षण होने के कारण ये गर्म होकर जल जाते हैं। फलस्वरूप चमकदार प्रकाश उत्पन्न होता है। कभी कभी कोई उल्का पूरी तरह जले बिना पृथ्वी पर गिरती है, जिससे धरातल पर गड्ढे बन जाते हैं। क्या आपने तारों वाले खुले आकाश में एक ओर से दूसरी ओर तक फैली चौड़ी सफ़ेद पट्टी की तरह एक चमकदार रास्ते को देखा है? आपने रात में देखा होगा कि एक सफ़ेद मतलब रास्ता सा बन जाता है आकाश में। ये लाखों तारों का समूह है, यानी ये क्या है, ये इसमें बहुत यानी लाखों तारों का समूह होता है, तो इसलिए ये हमको एक सफ़ेद पट्टी सी दिखाई देती है। ये पट्टी आकाशगंगा यानी इसको मिल्की वे भी कहते हैं, ये आकाशगंगा है। हमारा सौरमंडल इस आकाशगंगा का एक भाग है। अब यानी हमारा ये जो सौरमंडल है तो वो इसी आकाशगंगा का एक छोटा सा भाग है। प्राचीन भारत में इसकी कल्पना आकाश में प्रकाश की एक बहती नदी से की गई थी, इस प्रकार इसका नाम आकाशगंगा पड़ा। आकाशगंगा करोड़ों तारों, बादलों तथा गैसों की एक प्रणाली है प्रणाली है। इस प्रकार की लाखों आकाशगंगाएं मिलकर ब्रह्मांड का निर्माण करती हैं। यानी ब्रह्मांड में आ, कितनी आकाशगंगाएं हैं? लाखों, ठीक है, आकाशगंगाएं हैं। ब्रह्मांड की विशालता की कल्पना करना अत्यधिक कठिन है, यानी हम ब्रह्मांड कितना बड़ा है तो ये हम कल्पना भी नहीं कर सकते। वैज्ञानिक अभी भी इसके बारे में अधिक से अधिक जानकारी एकत्र करने में जुड़े हुए हैं और इसके बारे इसके आकार के संबंध में हमें कोई जानकारी नहीं है, लेकिन फिर भी हम जानते हैं कि हम सभी इसी ब्रह्मांड का हिस्सा हैं। क्या आप ब्रह्मांड के साथ अपना संबंध बता सकते हैं? आप इस तरीके से बच्चों से प्रश्न पूछ सकते हो, ठीक है। और जो ब्रह्मांड का हिस्सा है और इसमें लाखों आकाशगंगाएं मौजूद हैं। अब बात करते हैं थोड़ा अभ्यास प्रश्नों की। तो यहाँ से आपके प्रश्न बनते हैं। देखो आपके प्रश्न इसी तरीके से स्वयं आपके CTET में भी पूछे जाते हैं। ग्रह और तारों में क्या अंतर है, सौरमंडल से आप क्या समझते हैं, सूर्य से उनकी दूरी के अनुसार सभी ग्रहों के नाम लिखो, ठीक है। आपके ग्रहों के क्रम दिया होता है चारों ऑप्शनों में और एक आपका गलत होता है या फिर एक आपके तीन गलत होते हैं, एक आपका सही होता है। तो इस तरीके से आपके ये पूछ लिए जाते हैं। पृथ्वी को अद्भुत ग्रह क्यों कहा जाता है, हम हमेशा चंद्रमा के एक भाग को ही क्यों देख पाते हैं, ब्रह्मांड क्या है और किस ग्रह को पृथ्वी के जुड़वा ग्रह के नाम से जाना जाता है। इस तरीके से आपके ऑप्शन मिलते हैं CTET में। तो अब पृथ्वी का जुड़वा ग्रह अभी हमने पढ़ा था शुक्र ग्रह है। सूर्य से तीसरा सबसे नज़दीक तो ये आपकी पृथ्वी है। तो इस तरीके से आपके प्रश्न बनते हैं। सभी ग्रह सूर्य के चारों ओर किस प्रकार के पथ पर चक्कर लगाते हैं, तो वृत्ति और दीर्घ वृत्ताकार आयताकार, तो ये अभी हमने पढ़ा था दीर्घ वृत्ताकार। ध्रुव तारे किस दिशा का ज्ञान करता है, तो ये उत्तर दिशा का ज्ञान कराता है। क्षुद्र ग्रह किन कक्षाओं के बीच में पाए जाते हैं, तो ये आपके मंगल और बृहस्पति के बीच में पाए जाते हैं। खाली स्थान भरें, का एक समूह विभिन्न प्रतिरूपों का निर्माण करता है, उससे क्या कहते हैं? तारों की एक बहुत प्रणाली। तो और पृथ्वी के सबसे करीब क्या है? सूर्य से तीसरा सबसे नज़दीक ग्रह है ग्रहों के पास। इस तरीके से आप बच्चों से एक्टिविटी करवा सकते हो और आपके भी प्रश्न यहाँ से बनते हैं। तो मिलते हैं हम अगले चैप्टर के साथ, ठीक है, अगली वीडियो में। ये देखो, ये मैप आप देख सकते हो। तो इस तरीके से ये दीर्घ वृत्ताकार यानी कक्षा आपकी दी गई है और ये आपका सूर्य है। तो सबसे पास में आपका सूर्य है, ये सूर्य आपका यहाँ से चक्कर लगाता है, ठीक है, ये सूर्य है और ये बुध है, ठीक है, ये आपका शुक्र। इस तरीके से ये अपनी कक्षा में चक्कर लगाते हैं। ये आपकी पृथ्वी हो गई, ठीक है, ये आपका मंगल हो गया है, ये बृहस्पति हो गया, ये शनि हो गया, ये यूरेनस यानी अरुण और ये नेपच्यून यानी वरुण। इस तरीके से ये अपना चक्कर लगाते हैं। और मैं आपको थोड़ा बता दूं आपको कि ये परिभ्रमण कैसे करते हैं। तो जैसे ये पृथ्वी है तो ये घूमती घूमती हुई ऐसे चक्कर लगाती है, ठीक है, सूर्य का। इस तरीके से घूमते घूमते हुए, यानी ये जितने भी ग्रह हैं तो ये घूमते घूमते हुए अपना चक्कर लगाते हैं। तो ये अपना एक जो परिभ्रमण करते हैं अपनी अक्ष पर चौबीस घंटे में पृथ्वी अपना ये पूरा करती है। और सूर्य का इस तरीके से यहाँ तक आने में इसको तीन सौ पैंसठ सही एक बट्टे चार समय मतलब का दिन समय लगता है। और ये एक बट्टे चार को हम जोड़ के फिर हमारा लीप ईयर्स बनता है। और लीप ईयर्स में फरवरी हमारी उनतीस दिन की होती है। तो आशा करती हूँ वीडियो आपकी बहुत अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को शेयर अवश्य कर दें, लाइक और कमेंट भी करना बिल्कुल ना भूलें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब अवश्य कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले चैप्टर के साथ। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।